Hello friends, GK and GS world में आपका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे दूरी इक्वल टू समय इक्वल टू दूरी बटा चाल। इससे रिलेटेड क्वेश्चन हम लोग देखेंगे आज, क्योंकि railway group d में चार से पाँच सवाल न्यूमेरिकल के रहते हैं और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, सलोनी 450 मीटर की दूरी को कितने समय में तय कर सकती है यदि वह 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है। मतलब कि वो 450 मीटर को कितने समय में वो पार कर लेगा अगर उसका स्पीड इतना है। तो समय हमको इसमें निकालना है। तो सलोनी का जो चाल है, सबसे पहले है सलोनी का जो चाल है, सलोनी का चाल लिखेंगे यहाँ, सलोनी का चाल, सलोनी का चाल कितना था, तो सलोनी का जो चाल था वो 20 किलोमीटर प्रति घंटा था, लेकिन यहाँ दिया हुआ है मीटर में, तो इसको हम लोग जो है सबसे पहले मीटर सेकंड में चेंज करेंगे और मीटर सेकंड में चेंज करने के लिए पाँच बटा अठारह का हम लोग प्रयोग करते हैं। तो देखिए 20 गुना पाँच बटा अठारह, ये हो गया मेरा मीटर सेकंड। अगर आप लोग चाहेंगे तो यहाँ भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन हम लोग अगर यहाँ सॉल्व नहीं करेंगे, आगे ले जाते हैं इक्वेशन में। तो समय इक्वल टू, हमको तो पता चल गया ये चाल। अब समय दूरी कितना दिया हुआ था, तो दूरी इक्वल टू दिया हुआ था 450 मीटर। अब हम लोगों को दूरी भी पता चल गया, चाल भी पता चल गया। अब हमको निकालना क्या है, समय। तो समय क्या होता है, समय इक्वल टू, समय इक्वल टू होता है दूरी बटा चाल, दूरी बटा चाल। तो दूरी कितना था हमारा, जो दूरी था वो 450 मीटर था, 450 मीटर बटा चाल कितना था, तो चाल निकाले थे हम लोग 20 गुना पाँच बटा अठारह। इसको हम लोग पलट देंगे, जब इसको पलटेंगे तो ये ऊपर चला जाएगा, तो हो जाएगा 450 गुना अठारह और यहाँ हो जाएगा 20 गुना पाँच। अब देखिए ये हमारा समय है। अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो 0 से 0 मेरा कैंसिल हो जाएगा, ये 2 टाइम्स में 9 खत्म, 9, ये हो जाएगा 9, यानी कि 81 सेकेंड इसका आंसर हो जाएगा। तो उसकी जो चाल थी वो कितना, समय कितना था, पूछ रहा था समय, तो समय कितने समय में वो 450 मीटर को तय कर लेगी, तो 81 सेकंड में 450 मीटर को वो तय कर लेगी। चलिए question number two, next question की ओर। एक लड़का 10 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से दौड़ रहा है, उसे 50 मीटर लम-, लंबाई वाले वर्गाकार पार्क को एक चक्कर लगाने में कितना समय लगेगा। तो देखिए इसमें क्या कर रहा है कि एक लड़का है वो 10 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ रहा है और एक वर्गाकार मैदान है, हम लोग एक मैदान बना लेते हैं, वर्गाकार, तो एक तरफ का लंबाई है 50 मीटर, ठीक है, तो इसका वो पूरा चक्कर लगाने में कितना समय लगेगा, सवाल ये है। तो एक का लंबाई है 50 मीटर, तो ये टोटल चारों तरफ ये चक्कर लगाएगा। मान लीजिए पॉइंट ए से स्टार्ट किया, बी गया, बी से सी गया, सी से डी गया। अब इसका 50 इधर भी चला होगा, 50 भी इधर चला, 50 भी इधर चला, क्योंकि वर्ग का चारों साइड क्या होता है, बराबर होता है। तो इसको इसमें क्या निकालने बोल रहा है, समय। तो सबसे पहले हम लोग दूरी निकाल लेंगे। तो दूरी इक्वल टू क्या हो जाएगा, चार गुना पचास हो जाएगा, यानी कि टोटल दूरी कितना हो गया, 200 मीटर हो गया, टोटल दूरी 200 मीटर। अब आते हैं चाल के ऊपर। तो चाल जो है वो दिया हुआ है किसमें, 10 किलोमीटर प्रति घंटा। तो चाल को इसको हम लोग मीटर सेकंड में बदलेंगे तो चाल कितना हो जाएगा, 10 गुना मीटर सेकंड में बदलने के लिए हमने क्या बताया था कि पाँच बटा अठारह का प्रयोग करना है। तो यहाँ हो जाएगा क्या, पाँच बटा अठारह। आप देखिए समय, तो समय इक्वल टू क्या होता है, दूरी बटा चाल होता है। समय इक्वल टू क्या होता है, दूरी बटा चाल होता है। तो दूरी टोटल मेरा कितना था, तो यहाँ कर देंगे 200 गुना नहीं 200 गुना यहाँ हो जाएगा 10 गुना पाँच बटा अठारह। इसको पलट देंगे तो हो जाएगा 200 गुना अठारह और यहाँ जाएगा 10 गुना पाँच। यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब इसको हम लोग सॉल्व कर देंगे, कुछ नहीं करना, डायरेक्ट इसको डिवाइड, ये कितना टाइम्स में कट जाएगा, 4 टाइम्स में। तो एटीन, अठारह चौक कितना होता है, 72, यानी कि वो 72 सेकेंड में इस फील्ड का चक्कर लगा लेगा। 72 सेकेंड में ये जो फील्ड है, मैदान है, वर्गाकार मैदान, इसका वो चक्कर लगा लेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3, एक कार की गति 90 किलोमीटर प्रति घंटा है, इसे 700 मीटर की दूरी तय करने में कितना सेकंड का समय लगेगा। इसमें भी समय का बात किया गया है। एक कार है जो 90 किलोमीटर प्रति घंटा का स्पीड से चलता है, तो 700 मीटर दूरी को तय करने में वो कितना समय लगेगा, उसका समय निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, चाल। तो चाल इक्वल टू कितना है, तो 90 किलोमीटर पर आवर है। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, सेकेंड में चेंज कर देंगे। तो सेकेंड में चेंज करने के लिए क्या करते हैं, पाँच बटा अठारह का प्रयोग करते हैं, नौ गुना पाँच बटा अठारह। अब इसको चाहते हैं तो आप लोग काट भी सकते हैं, नहीं काटिएगा तो इक्वेशन में बना करके डायरेक्ट सॉल्व कर देंगे। काट दीजिए, अठारह पच्चीस नब्बे, कितना हो जाएगा, पच्चीस, पच्चीस मीटर पर सेकेंड। यहाँ तक हो गया। अब हम लोग इसके आगे चलते हैं, अब देखते हैं कि दूरी कितना है। तो दूरी इक्वल टू दिया हुआ है 700 मीटर। समय निकालना है तो समय इक्वल टू, समय इक्वल टू क्या होता है, तो समय इक्वल टू होता है दूरी बटा समय। तो दूरी, सॉरी, दूरी बटा चाल होता है, दूरी बटा चाल। तो दूरी कितना था हमारा, दूरी था 700 मीटर, तो यहाँ लिख देंगे 700 मीटर।
बटा चाल कितना था, तो चाल था 25 सेकेंड का, 25 मीटर पर सेकेंड ये भी है। इसको जब हम लोग डिवाइड करेंगे तो देखते हैं कि ये 28 टाइम्स में डिवाइड हो जाएगा, यानी कि 28 सेकेंड का समय लगेगा, 28 सेकेंड। क्वेश्चन था कि एक कार की गति 90 किलोमीटर प्रति घंटा है, इसे 700 मीटर की दूरी तय करने में कितना सेकेंड का समय चाहिए। तो इसको सबसे पहले चाल इक्वल टू हो गया 90 किलोमीटर, इसको मीटर सेकेंड में बदले तो 25 मीटर सेकेंड आ गया, और दूरी तो दिया हुआ था 700 मीटर, तो इसका समय इक्वल टू क्या होता है, दूरी बटा चाल होता है। तो दूरी कितना था, 700 मीटर था, चाल कितना था, 25 मीटर पर सेकेंड था। इसको जब डिवाइड किए काटे तो कितना आ गया, 28 सेकेंड में वो क्या करेगा, वो कार अपना दूरी को 700 मीटर को 28 सेकेंड में पास कर जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4, एक हवाई जहाज 240 किलोमीटर पर आवर की चाल से एक निश्चित दूरी को 5 घंटे में तय करता है। उसी दूरी को एक पूर्णांक दो बटा तीन घंटों में तय करने के लिए उसे किस गति से यात्रा करना होगा। देखिए इसमें क्वेश्चन क्या है कि एक बार वो 240 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से 5 घंटा में तय कर लेता है, तो उसको उसी दूरी को तय करने में एक पूर्णांक दो बटा तीन घंटे में कि, किस गति से यात्रा करना होगा, उसका गति निकालना पड़ेगा, यानी कि चाल हम लोग इसका निकालेंगे। तो पहला नंबर है कि उसका टोटल दूरी निकालते हैं। देखिए तो 200 दूरी निकालने का फार्मूला क्या होता है, तो दूरी का आप लोग फार्मूला जानते होंगे, दूरी का फार्मूला होता है चाल गुना समय। तो दूरी इक्वल टू चाल गुना समय होता है। तो चाल कितना था, चाल था मेरा 240 और समय कितना दिया हुआ था 5। इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा 1200, मल्टी कर देते हैं जीरो जीरो, बारह सौ किलोमीटर का यात्रा वो तय करता है 240 किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से। तो उसी समय दिया हुआ है, इस डिस्टेंस तो यही रहेगा, डिस्टेंस उतना ही जाना है, बट उसका समय घट रहा है। तो इसका स-, इसका जो समय है, तो समय इक्वल टू कितना है, एक पूर्णांक दो बटा तीन, यानी कि पाँच बटा तीन समय लेगा वो। तो हमको इसमें निकालना क्या है, तो इसमें हमको निकालना है चाल। तो चाल इक्वल टू क्या होता है, तो चाल इक्वल टू होता है दूरी बटा समय। तो दूरी कितना था मेरा 1200, लिख देंगे 1200 और समय कितना था, तो समय हमारा कितना दिया हुआ था, पाँच बटा तीन, तो पाँच बटा तीन इसको पलट देंगे और जब पलटेंगे तो कितना आ जाएगा, बारह सौ गुना तीन बटा पाँच, इसको काट देंगे तो पाँच दूनी दस, कितना बच गया, पाँच दूनी दस और चौबीस, तो इसको टोटल काट देंगे तो चौबीस दिया बहत्तर, यहाँ से कट गया ये चौबीस दिया बहत्तर, यानी कि सात सौ बीस किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उसको यात्रा करना पड़ेगा, 720 किलोमीटर पर आवर का स्पीड से। क्वेश्चन नंबर फाइव, 360 मीटर लंबी रेलगाड़ी 45 किलोमीटर पर आवर की चाल से चल रही है, 140 मीटर लंबे पुल को यह कितने समय में पार करेगी? देखिए तो वही समय पूछ रहा है, तो सबसे पहले कुल लंबाई, देखिए क्वेश्चन है कि 360 मीटर लंबे रेलगाड़ी 45 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है और 140 मीटर लंबे पुल को यह कितने समय में पार करेगी। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, रेलगाड़ी की लंबाई और पुल की लंबाई को जोड़ देते हैं। कुल लंबाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, कुल लंबाई, कुल लंबाई इक्वल टू रेलगाड़ी की लंबाई, रेलगाड़ी की लंबाई प्लस पुल की लंबाई, तो टोटल दूरी मेरा निकल जाएगा पुल की लंबाई, तो कितना हो जाएगा 360 प्लस 140, यानी कि कुल दूरी कितना तय तय हुआ, तो 500 मीटर तय हुआ। अब देखिए ये जो सवाल है छब्बीस छः दो हज़ार उन्नीस shift three railway group D में पूछा जा चुका है। अब हमको इसमें निकालना क्या है, समय निकालना। तो हमारा समय निकालना से पहले हम लोग इसका चाल देखेंगे। तो चाल इक्वल टू क्या होता है, चाल इक्वल टू दिया हुआ है 45 किलोमीटर पर आवर। अभी हमने आपको थोड़ा देर पहले पिछले क्वेश्चन में बताया है कि किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड में बदलने के लिए पाँच बटा अठारह का प्रयोग करते हैं। तो इसको हम लोग पाँच बटा पैंतालीस गुना पाँच बटा अठारह लगा देंगे। अब ये निकल गया मेरा क्या, मीटर सेकेंड। अब हम लोग इसमें समय का लगाएंगे, तो समय इक्वल टू, समय इक्वल टू क्या होता है, तो दूरी बटा चाल होता है। तो मेरा कुल दूरी कितना था, 500 मीटर और चाल कितना था, 45 गुना पाँच बटा अठारह। इसको जब हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, 500 गुना अठारह वो चला जाएगा ऊपर और नीचे क्या रहेगा, 45 गुना पाँच। अब देखिए इसको काट देंगे तो ये काटने के लिए क्या करना होगा, ये नौ पचे पैंतालीस, नौ दूनी अठारह, पाँच का टेबल में ये कट जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी यानी कि बीस, तो कितना आ जाएगा चार सौ, सॉरी चालीस सेकेंड। चालीस सेकेंड में उस पुल को वो पार कर लेगा। देखिए क्वेश्चन बहुत ही आसान था, बोल रहा था कि 360 मीटर लंबी रेलगाड़ी 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, 140 मीटर लंबे पुल को कितने समय में पार करेगी। तो क्या किए हम लोग, सबसे कुल लंबाई, रेलगाड़ी की लंबाई प्लस पुल की लंबाई, जब दोनों जोड़े तो टोटल डिस्टेंस कितना निकल गया मेरा एक, पाँच सौ मीटर। अब देखिए चाल इक्वल टू क्या होता है, 45 किलोमीटर पर आवर। अब देखिए ये किलोमीटर पर आवर में था तो इसको हम लोग किस में बदल दिए, मीटर सेकंड में। मीटर सेकंड में बदलने के लिए पाँच बटा अठारह का प्रयोग करते हैं। समय इक्वल टू क्या होता है, दूरी बटा चाल होता है, तो दूरी लिखें चाल लिखें, जब इसको सॉल्व किए तो चालीस सेकंड, यानी कि इसका आंसर वो, वो पुल को वो कितने सेकंड में पार कर लेगा, तो चालीस सेकंड में पार कर लेगा। अब हम लोग जो नेक्स्ट टॉपिक, जो नेक्स्ट वीडियो में जो हमारा आएगा उसमें हम लोग जो देखेंगे, हम लोग अभी किस में देख रहे थे, समय इक्वल टू दूरी बटा चाल। देखिए नेक्स्ट जो टॉपिक हम लोग अभी करेंगे त्वरण से रिलेटेड करेंगे, मैं बता दे रहा हूँ फ्रेंड्स। पहले फर्स्ट वीडियो में हमने औसत इक्वल औसत चाल इक्वल टू दूरी बटा समय से रिलेटेड क्वेश्चन किया। अब आज जो आज का जो वीडियो, आज का जो क्लास था वो समय इक्वल टू दूरी बटा चाल से रिलेटेड था। अब जो नेक्स्ट जो क्लास हम लोगों का होगा त्वरण इक्वल टू वेग में परिवर्तन बटा समय। और ये जो ये सब जो टॉपिक हम जो करा रहे हैं सारे टॉपिक को हम कवर करेंगे धीरे धीरे, पर क्लास एक टॉपिक कंप्लीट होगा हमारा। और इससे जो क्वेश्चन बनेंगे वो railway group d में पाँच क्वेश्चन, चार से पाँच क्वेश्चन एकदम फिक्स है कि आना है। Thank you friends.